Hi guys, welcome back to my channel CR kitchen vlogs. तो गाइस, आज मैं आपके साथ बहुत ही बढ़िया नुस्खा शेयर करने वाली हूँ। अगर आप अपनी मैरिड लाइफ से परेशान हो, अगर आपको ढीलापन, कमजोरी का सामना करना पड़ रहा है, तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को पूरा देखें, बहुत ही बढ़िया टिप्स मैंने इसके अंदर बताए हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आपको सबसे पहले लेना है लहसुन, और लहसुन आपको देसी लेना है। देसी लहसुन से ही आपको फ़ायदा मिलेगा, विदेशी नहीं लेना है। मोटे वाला लहसुन होता है वो नहीं लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैं 10 से 15 कलियाँ जो लहसुन की है वो ले ली हैं। अगर आपको ज़्यादा लेनी है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। लहसुन में एंटीऑक्सीडेंट होता है जिससे स्पर्म काउंट बढ़ता है। लहसुन में सेलेनियम नामक यौगिक होता है जिससे शुक्राणुओं की संख्या बढ़ती है। तो ये बहुत ही बढ़िया होता है शरीर के लिए, पुरुषों के लिए बहुत ही बढ़िया है, वैसे सभी के लिए ही ये बढ़िया होता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने 15-20 कलियाँ इसकी छील ली है। आप ये 1 से 2 महीने तक भी बना करके रख सकते हो, रोज़ाना बनाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही बढ़िया यूजफुल टिप्स है, वीडियो को पूरा देखें। कई चीज़ें मैं बताने वाली हूँ, कैसे लेना है, कब लेना है, ये भी मैं बताऊँगी, कैसे इसको बनाना है रेमेडी के तौर पे, तो वो भी आप देखिए। तो यहाँ पर आपको लेना है शहद, कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हो। शहद में मौजूद तत्व टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बढ़ाता है और बहुत ही बढ़िया इसके भी रिजल्ट है, आपको देखने को मिलेंगे जब आप इसका सेवन करेंगे। आपको पूरी भरी शीशी लेनी है और उसमें से आधा निकाल देना है। तो 100 ग्राम लहसुन, 100 ग्राम ही आपको शहद लेना है, दोनों बराबर मात्रा में लेकर के, और इस तरीके से आपको ये लहसुन जो है इसके अंदर डाल देने हैं। शहद वाली शीशी के अंदर ही आप डाल सकते हैं। और अब मैं देखिए इसके अंदर शहद थोड़ा सा कम था, तो ये शहद जो पड़ा है मेरे पास ये नेचुरल है। नेचुरल शहद देखिए किस तरह का होता है, इसका कलर देखिए और ये देखिए टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया होता है। तो ये जो नेचुरल शहद मेरे पास पड़ा है ये मैं इसके अंदर डाल रही हूँ क्योंकि इसके अंदर थोड़ा सा कम है। तो जितना आपने लहसुन लिया है उसी हिसाब से आपको शहद डालना है और अच्छे से इसके अंदर डूब जाना चाहिए जो लहसुन है वो। और इस तरीके से आपको लहसुन और शहद एक साथ में मिक्स करना है। तो ये थोड़ा ज़्यादा ही पुराना है तो इसका कलर जो है डार्क हो रखा है। वैसे इसका कलर जो थोड़ा सा लाइट होता है, जो नेचुरल शहद होता है उसका, और बहुत ही ज़्यादा चिपचिपा होता है।
तो यहाँ पर देखिए मैंने बराबर मात्रा में दोनों चीज़ डाल ली है और अच्छे से मिक्स कर देंगे। आपको ज़्यादा शहद लेना है, ज़्यादा लहसुन लेना है तो आप कांच की बड़ी शीशी लेके या फिर कोई भी बर्तन लेके उसके अंदर डाल करके इस तरीके से आपको चम्मच से मिला देना है। शहद आपका एनर्जी लेवल भी बढ़ाता है, स्टेमिना भी बढ़ाता है, बहुत ही बढ़िया है। शहद के रिजल्ट भी बहुत अच्छे हैं। अगर आप अकेले शहद का भी सेवन करते हैं तो ये भी बहुत ही बढ़िया होता है पुरुषों के लिए। तो इसको ढक्कन लगा करके रख देना है। दो से तीन महीने तक आप इस तरीके से बनाई हुई रेमेडी का इस्तेमाल कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी। अब इसको लेना कैसे है वो मैं आगे डिटेल से बताऊंगी आपको। तो सबसे पहले आपको एक भगोना लेना है, गैस या इंडक्शन के ऊपर रखना है और इसके अंदर आपको एक गिलास पानी डालना है और पानी के अंदर आपको कुछ भी नहीं डालना है, पानी आपको फुल गर्म करना है। तो यहाँ पर पानी जो है गर्म हो चुका है, इसे नीचे उतार लेते हैं। ये इतना ही काम आपको रोज़ाना करना है। तो अब आपको क्या करना है, एक गिलास लेना है और इसके अंदर आपको डालनी है कॉफ़ी, कोई भी ब्रांड की हो, जो भी आपके पास है। कॉफ़ी में मौजूद कैफीन से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बढ़ता है और थकावट भी नहीं आती है शरीर में और पूरा दिन जो है एनर्जी भरा रहता है। तो एक पाउच मैं यहाँ पर कॉफ़ी का डाल रही हूँ। आप एक चम्मच से ज़्यादा कॉफ़ी ना डालें इसके अंदर। अब आपको नींबू लेना है। नींबू मैंने यहाँ देखिए बड़े साइज़ का लिया है तो मैं आधा ले रही हूँ। अगर आपको छोटा लेना है तो आप पूरा भी डाल सकते हैं इसके अंदर। नींबू भी अपने आप में बहुत ही बढ़िया है, ये भी शुक्राणुओं की संख्या बढ़ाता है। नींबू से पुरुषों की फर्टिलिटी बढ़ती है। इसमें मौजूद विटामिन सी से इम्यूनिटी बढ़ती है। आधा नींबू इसके अंदर निचोड़ देना है, बीज निकाल करके कॉफ़ी के अंदर। और नींबू जो है शरीर को एनर्जेटिक बनाए रखता है, पूरे दिन आपको एनर्जी महसूस होगी। अच्छे से इस कॉफ़ी को और नींबू को एक साथ में मिक्स कर देना है। बहुत ही बढ़िया जल्दी बनने वाला नुस्खा है ये। आपको इतना रोज़ाना बनाना है और शहद वाला आपको एक बार बना करके रख लेना है। तो नींबू और कॉफ़ी को इस तरीके से हर रोज़ आपको मिक्स करना है, क्योंकि हर रोज़ लेना है तो ताज़ा ही बनाना है। नींबू कॉफ़ी को आप मिक्स करके तो रख नहीं सकते, तो इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। और जो हमने गर्म पानी किया था वो इसके अंदर डाल देना है। बस इतना काम ही आपको करना है। चाय बनाने से कम टाइम लगता है इसमें, इतना ही काम आपको करना है। और अब आपको लेना है जो हमने लहसुन और शहद मिक्स करके रखा था, ये लेना है। ये आपको तीन दिन तक ऐसे ही रखना है और तीन दिन बाद इसका इस्तेमाल करना है। तो इसका जो है बहुत ही बढ़िया आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा। तो इसमें से आपको क्या करना है, हर रोज़ एक कली लहसुन की निकालनी है ये देखिए, छोटी हो, बड़ी हो, एक कली आपको निकालनी है और कॉफ़ी के अंदर डालनी है और साथ में आपको थोड़ा सा शहद भी डालना है। यही वाला शहद आपको एक चम्मच के करीब डाल लेना है। तो मेरे पास ये चम्मच थोड़ी सी छोटी है तो मैं दो तीन बार करके डाल रही हूँ। आपको बड़ी चम्मच लेकर के जो टीस्पून होती है वो लेकर के खाने वाली चम्मच, एक चम्मच डालनी है शहद की और अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर देना है। अच्छे से इसको मिक्स कर देना है और मिक्स करके आपको पाँच मिनट इसे रख देना है क्योंकि ये गर्म भी तो है अभी, हमने फुल गर्म इसके अंदर पानी डाला है तो वो फुल गर्म है। तो जब ये पाँच मिनट हो जाएगी तो थोड़ा सा नॉर्मल भी हो जाएगा और पीने लायक हो जाएगा और इसका लहसुन का जो फ्लेवर है, शहद का फ्लेवर है, अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाएगा। तो पाँच मिनट हो चुकी है, पाँच मिनट बाद आप इसे पी सकते हैं। तो इसे आपको पीना कब है वो सुन ले, रात को सोने से पंद्रह मिनट पहले पीना है। और कॉफ़ी जो है हमेशा ही सोने से आधा घंटा पंद्रह मिनट पहले ही पीना चाहिए, क्योंकि कॉफ़ी से नींद जो है बाधित होती है, नींद नहीं आती है पीने के बाद। और पंद्रह मिनट पहले लेने से ये जो है अच्छे से डाइजेस्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से आपको इसका सेवन करना है। हाँ, जो डायबिटिक है उनको शहद नहीं डालना है और लहसुन जो है जिनका खून पतला होता है पहले से ही उनको नहीं लेना है और जिनको लीवर की प्रॉब्लम है उनको नहीं लेना है। बाकी इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, इसे कोई भी ले सकता है। तो कॉफ़ी आपको पीना है और लहसुन को चबा चबा करके खाना है। ये नुस्खा आप रोज़ाना वैसे तो इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन फिर भी शरीर को आदत ना पड़े और किसी भी चीज़ की अति जो है नुकसानदायक होती है। तो आप या तो एक हफ़्ते ले लें, उसके बाद बंद कर दें, फिर एक हफ़्ते बंद कर दें, उसके बाद एक हफ़्ते बाद दोबारा से ले लें। इस तरीके से आप तीन महीने अगर आप इसको लेते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलने वाला है, बहुत ही बढ़िया रिज़ल्ट मिलेगा। आप अपने आप को एनर्जेटिक महसूस करने लगोगे। तो कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट में ज़रूर बताएँ। अगले वीडियो तक के लिए बाय बाय।